Jai shri Krishna. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल Spiritual Love222 में। हम ईश्वर से आप सभी के लिए प्रार्थना करते हैं, आपकी जो भी विश है वो सारी विशेष पूरी हो जाए, आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिले। डियर, आज आपके लिए ईश्वर का क्या संदेश है, आज हम इस पे रीडिंग करने वाले हैं। ईश्वर आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। ये टाइमलेस रीडिंग है, आप इसे कभी भी देखेंगे। आपको लगता है कि आपकी लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही हैं, क्या उसके लिए कोई मैसेज है, तो हो सकता है कि इसमें आपको मैसेज मिल जाए। तो डियर, ये टाइमलेस है, इसे आप कभी भी देख सकते हैं। ये भी करियर के लिए भी देख सकते हैं, लव लाइफ के लिए भी देख सकते हैं। आपको जो पाइल बहुत अच्छा लग रहा है, आपको जो भी पाइल अच्छा लग रहा है आप उसे चूज़ कर लीजिए, फिर आप अपनी रीडिंग देखिए। आप जिन्हें भी मानते हैं उनकी तरफ से आप ये रीडिंग देख सकते हैं। माता रानी का क्या संदेश है, माँ भगवती का क्या संदेश है, महादेव जी का क्या संदेश है, आप जिन्हें भी मानते हैं उनकी तरफ से आप इस संदेश को सुन सकते हैं। वो आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। I hope आपने पाइल चूज़ कर ली होगी। अब आप अपनी रीडिंग देखिए। Jai shri Krishna. Jai shri Krishna. Option number one, कैसे हैं आप? I hope आप स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल Spiritual Love222 में। हम ईश्वर से आपके लिए प्रार्थना करते हैं, आपकी जो भी विषय है वो सारी विशेष पूरी हो जाए, आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिले। डियर, बहुत सारे लोग हैं जो करियर के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, लेकिन उसमें उनको सक्सेस नहीं मिल रही है। बहुत कुछ करते हैं, बहुत सारे लोगों की बातें भी सुनते हैं, बहुत सारे लोग उन्हें डीमोटिवेट भी करते हैं। हो सकता है कि आप किसी चीज़ की तैयारी कर रहे थे लेकिन उसमें आपको सक्सेस नहीं मिल रही है, तो बहुत सारे लोग आपको सुना रहे हैं। हो सकता है कि आपने कोई बिजनेस किया हो, उसमें आपको सक्सेस ना मिली हो, तो बहुत सारे लोग हैं जो आपको सुनाते रहते हैं, या फिर आपकी फैमिली के लोग ही हैं जो आपको सुनाते हैं और आप बहुत डीमोटिवेट हो रहे हैं, आप निराश भी हो रहे हैं कि मेरे साथ ऐसा क्या हो रहा है, पूरी कोशिश कर रहे हैं, सब कुछ ठीक से कर रहे हैं, फिर भी ऐसा क्यों हो रहा है। आप बहुत दुखी हो रहे हैं ज़िंदगी से। आपको लगता है कि क्या मुझे सक्सेस मिलेगी कि नहीं मिलेगी। ऐसा भी नहीं है कि किसी के साथ बुरा करते हैं तो इस वजह से हमें सक्सेस नहीं मिल रही है। आपको लगता है कि आप तो किसी के साथ बुरा भी नहीं करते हैं, अनजाने में भी किसी के साथ बुरा करने के बारे में नहीं सोचते हैं, फिर भी आपके साथ ऐसा क्यों हो रहा है। आप बहुत निराश हो रहे हैं।
बहुत ज़्यादा आप दुखी हो रहे हो। सकता है कि आप कहीं जाना भी चाहते हो, आपको लगता है कि यहाँ पे रह कर के कोई भी काम नहीं होगा, कहीं आप बाहर जाना चाहते हो या फिर इंडिया से ही बाहर जाना चाहते हो, तो डियर आप पूरी कोशिश कर रहे हैं अब कहीं बाहर जाने की, कहीं बाहर जा कर के कोई बिजनेस करना चाहते हैं या फिर किसी चीज़ की पढ़ाई करना चाहते हैं, तो डियर अब आप जा सकेंगे। बहुत सारे लोग हैं जो कहीं पे बिजनेस करने के लिए जाना चाहते हैं, लेकिन बहुत सारी रोक टोक हो रही है, बहुत सारे लोग मना कर रहे हैं, जाने नहीं दे रहे हैं। हो सकता है कि आपकी फैमिली वाले ही आपको खुद से दूर नहीं जाने दे रहे हैं। वो बोलते होंगे कि यहीं पे बिजनेस करो, यहीं पे जॉब करो, बाहर जाके क्या होगा। तो इस वजह से आप थोड़ा सा निराश भी हो रहे हैं। आपको लगता है कि आपको करियर में कुछ करना है लेकिन कर नहीं पा रहे। आपके सामने बहुत जिम्मेदारियां हैं, बहुत सारे बंधन हैं, जिसकी वजह से आप अपने मन की कभी नहीं कर पाते हैं। तो डियर अब आप कर सकेंगे। आपका जो दिल कहता है, आपकी जो आत्मा कहती है, आप वो कर सकेंगे। आपके काम में कोई रोक टोक नहीं होगी अब। और बहुत सारे लोग हैं जिनको डीमोटिवेट करने वाले बहुत लोग हैं, डीमोटिवेट करने वाले बहुत लोग हैं, बहुत कुछ बोलने वाले बहुत लोग हैं। अगर आप खुश भी हैं तो भी लोग बोलते हैं कि नेगेटिव बोलते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो मैरिड हैं, लेकिन फिर भी लोग उनको इतना कुछ बोल देते हैं, डीमोटिवेट कर देते हैं कि आप निराश हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं। तो इस बार का आपके लिए मैसेज है कि आप लोगों की बातों पे कम ध्यान दिया करिए। अगर आप दुखी होंगे तो भी लोग सुनाएंगे, अगर आप खुश होंगे तो भी लोग कहेंगे। तो डियर लोगों का काम है कहना, और लोग पूरी ज़िंदगी कहते हैं, लेकिन आपको लोगों की तरह नहीं बनना है। लोग क्या कर रहे हैं, लोग क्या बोल रहे हैं, लोग क्या सोच रहे हैं, इनकी बातों पे ध्यान नहीं देना है ज़्यादा। अगर आप इनकी बातों पे ध्यान देंगे तो आप पूरी ज़िंदगी खुश नहीं हो सकते हैं। आपके पास बहुत पैसा होगा, बहुत बहुत अच्छा होगा सब कुछ, लेकिन फिर भी आप खुश नहीं हो सकते, क्योंकि लोगों का काम है कुछ ना कुछ कमियां निकालना, कुछ ना कुछ बोलते रहना। तो डियर लोगों की बातों पे ज़्यादा ध्यान मत दीजिए। और कुछ लोग हैं जो कोई बिजनेस कर रहे थे लेकिन उसमें सक्सेस नहीं मिल रही थी, या फिर कोई जॉब की तैयारी कर रहे हैं उस लेकिन अभी उसमें उनको सक्सेस नहीं मिल रही है। तो डियर बहुत सारे लोग बोलते होंगे कि इतना सब कुछ किया गया लेकिन फिर भी ये कुछ कर नहीं पा रहे हैं, कुछ करियर में कर नहीं पा रहे हैं। इनसे छोटे-छोटे बच्चे हैं जो बहुत कुछ कर ले रहे हैं, बहुत कुछ ऐसा बोलते हैं जिससे आप डीमोटिवेट हो जाते हैं। तो आपके लिए इस बार का मैसेज है, आप लोगों की तरह नहीं हैं, आप लोगों से अलग हैं।
आप सबकी तरह नहीं है कि मतलब वो लोगों की बातों पे ध्यान दे, उनकी बातों को सुन करके डीमोटिवेट हो। अगर अभी आपको सक्सेस नहीं मिल रही तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको सक्सेस नहीं मिलेगी। ईश्वर अभी आपकी परीक्षाएँ ले रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि पूरी ज़िंदगी लेते रहेंगे। आपको पता है स्कूल में क्या होता है, पहले पढ़ाया जाता है, बाद में एग्ज़ाम होते हैं, बाद में परीक्षाएँ ली जाती हैं। लेकिन ज़िंदगी में क्या होता है कि पहले परीक्षाएँ ली जाती हैं, बाद में सीखने को मिलता है, बाद में समझ में आता है कि क्या है। तो इसी तरह से अभी आपकी जो ज़िंदगी चल रही है, जिसमें आपको सक्सेस नहीं मिल रही है, बहुत सारी निराशाएँ हैं, तो अभी इन सब चीज़ों के बारे में आपको ज़्यादा सोचना नहीं है। आपको ये सोचना है कि अभी आप स्कूल लाइफ में हैं, अभी आपकी लाइफ में जो भी चल रहा है उससे आपको कुछ ना कुछ सीखना है, वो आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ सिखाने के लिए हो रहा है। उसे ऐसे जाया भी नहीं जाने देना है कि आपकी लाइफ में कुछ हो गया, आपने उससे कुछ सीखा ही नहीं। बहुत सारे लोग हैं जो बार-बार धोखे खाते हैं क्योंकि वो कुछ सीखते नहीं हैं, कुछ सीखते नहीं हैं और बहुत ज़्यादा ही मासूम हैं। उन्हें हर कोई अपनी बातों में फंसा लेता है, अपने मतलब से बात करते हैं और जब मतलब निकल जाता है तो फिर वो पहचानते नहीं हैं। तो बहुत सारे लोग हैं जो बहुत मासूम हैं, बहुत प्योर सोल है। तो डियर, ईश्वर का आपके लिए मैसेज है कि लोग जैसे हैं उनको उस तरह से देखने की कोशिश करिए, उनकी बातों से उन्हें मत देखिए, अपनी इंट्यूशन पावर पे थोड़ा ध्यान दिया करिए। आपकी इंट्यूशन क्या कहती है? आपकी इंट्यूशन आपसे बोलती है, लेकिन आप लोगों की बातों की वजह से अपनी इंट्यूशन की, अपनी आत्मा की बात नहीं सुनते हैं। तो जब आप अपनी इंट्यूशन की सुनेंगे, अपनी आत्मा की बात सुनेंगे और बहुत ज़्यादा मेडिटेशन करेंगे तो और ज़्यादा आपकी इंट्यूशन स्ट्रांग हो जाएगी। तो डियर, आप जान सकेंगे कि कौन कैसा है। आपके लाइफ में जितने सारे धोखे हो रहे हैं, इतने सारे लोग नेगेटिव लोग आ जाते हैं, तो ये सारी चीज़ें बदल जाएंगी। तो अगर आप कोई बिजनेस करना चाहते हैं, कोई काम करना चाहते हैं, अभी तक आपको उसमें सक्सेस नहीं मिल रही थी, लेकिन डियर अब आपको सक्सेस मिलने वाली है। इस साल के अक्टूबर तक आपको सक्सेस मिल जाएगी। जो लोग अभी आपके लिए बहुत कुछ बोल रहे हैं, नेगेटिव बोल रहे हैं, ये सारी चीज़ें, ये सारी बातें बदल जाएंगी। आप खुद देखेंगे जो लोग अभी आपको डीमोटिवेट कर रहे हैं वही लोग आपको बहुत कुछ बोलेंगे कि हमें तो पता था कि आप ये कर लेंगे, हमें तो पता था कि आपको सक्सेस मिलेगी, हमें तो पता था कि आपके जैसा कोई नहीं है। सारी बातें बदल जाएंगी, अपने आप बदल जाएंगी।
क्योंकि हमने भी अपनी लाइफ में बहुत सारे लोगों को देखा है। ऐसा नहीं है कि बाहरी लोग थे, वो अपने लोग ही कुछ थे, लेकिन जब सब कुछ धीरे धीरे बदलने लगा, ठीक होने लगा, तो उनकी बातें बदल गई, उनके रिश्ते बदल गए, हर चीज़ बदल गई। इसी तरह से आपकी ज़िंदगी में बहुत कुछ बदल जाएगा और आपको नेगेटिव नहीं होना है, आपको नेगेटिव नहीं होना है। आपका अच्छा टाइम हो या फिर बुरा टाइम हो, ईश्वर का आपके लिए मैसेज है कि हर पल, हर समय, हर टाइम हम आपके आसपास रहते हैं। हम आपके काम को, हम आपको हमेशा देखते हैं, आपको सुनते भी हैं, आपके दिल में जो चलता है वो सब देखते हैं। तो आप नेगेटिव ज़्यादा मत हुआ करें। आपके कर्मों का फल अभी आपको नहीं मिल रहा है, आपको लगता है कि अभी आपको नहीं मिल रहा है, तो ये डिवाइन टाइमिंग पे आपको सब कुछ मिलेगा। जब आपका डिवाइन टाइमिंग आएगा तो आप ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे, फिर भी आपको सब कुछ देंगे ईश्वर। ईश्वर का मैसेज है आपके लिए कि मेरे प्यारे बच्चे, आप इतना निराश मत होएं। आप बहुत अच्छे हैं, बहुत सच्चे हैं। ऐसा नहीं है कि आपके कर्म में कोई कमी है, आपका जो कर्म है उसमें कोई कमी नहीं है, लेकिन अभी जो ज़िंदगी है उसमें आपको बहुत कुछ सीखना बाकी है। अगर आप कर्म कर रहे हैं, आपको सब कुछ मिल जाएगा, तो आप ज़िंदगी को समझ नहीं पाएंगे, ज़िंदगी से कुछ सीख नहीं पाएंगे। इसलिए बहुत सारी चीज़ें हैं जो अभी आपको मिल नहीं रही हैं, अभी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको सीखनी बाकी हैं। तो जब वो सारी चीज़ें पूरी हो जाएंगी आपकी लाइफ में, आपको हर चीज़ समझ में आ जाएगा, ज़िंदगी का तरीका समझ में आ जाएगा, जो चीज़ें आपको सीखनी बाकी हैं वो सारी चीज़ें आपको दिख जाएंगी, आप उन सब चीज़ों के बारे में समझ जाएंगे, सीख जाएंगे, तो डियर आपको सक्सेस मिल जाएगी। आप जो पाना चाहते हैं वो सब आपको मिल जाएगा। बहुत सारे लोग हैं जो कुछ कर नहीं पा रहे हैं, जैसे बहुत निराश हो जाते हैं, बिजनेस में कुछ नहीं कर पा रहे या फिर कोई जॉब में नहीं कर पा रहे। तो डियर कुछ लोगों की लाइफ में कुछ खास लोग ही हैं, कुछ खास लोग हैं जो आपको कुछ करने नहीं दे रहे हैं। आपके सामने अच्छा बोलते हैं लेकिन वो आपके लिए अच्छे नहीं हैं। ये आपके अपने भी हो सकते हैं, बहुत करीबी भी हो सकते हैं। डियर ये आपके सामने आपके अपने तो बनते हैं, लेकिन ये दिल से आपके अपने नहीं हैं। आपने वो सुना होगा, एक कहावत है कि धोखेबाज दोस्त से अच्छा दुश्मन अच्छा है, जो सामने से दुश्मनी तो करता है, दोस्ती रख करके दुश्मनी तो नहीं निभाता। तो इसी तरह से कुछ लोग हैं आपकी ज़िंदगी में जो दोस्त बन करके आपके और दुश्मनों वाला काम कर रहे हैं।
उन लोगों से थोड़ा सा आपको सावधान रहना है। आप जैसे हर एक बात शेयर कर देते हैं, आपके दिल में कोई बात होती है, किसी के लिए भी कोई बात होती है तो आप उनसे अपनी बात बता देते हैं। और बहुत सारे लोग हैं जो अपनी फैमिली से बहुत परेशान हैं, उनकी फैमिली कार्मिक है और वो किसी को अपना समझ के उनसे अपनी सारी बातें शेयर कर देते हैं। ये आपके रिलेटिव हो या फिर आपके फ्रेंड हो या फिर आपके घर के आसपास रहते हो, तो डियर इनसे आपको अपनी सारी बातें शेयर नहीं करनी है। इस पर आपसे बोलना चाहते हैं कि फैमिली आपकी कार्मिक है, आपकी लाइफ में बहुत सारी तकलीफ़ें हैं, लेकिन जिन्हें आप अपनी सारी बातें शेयर कर रहे हैं वो भी आपके अपने नहीं हैं। उन्होंने सिर्फ मुखौटा लगा रखा है आपके अपने होने का, तो आपको उनको अपनी सारी बातें शेयर नहीं करनी है, वरना फ्यूचर में आपको तकलीफ़ होगी, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी। आपको ज़्यादा अपनी बातें हर किसी से शेयर नहीं करनी है, आपको अपनी बातें खुद तक रखनी है, या फिर आप लिख सकते हैं, या फिर आप ईश्वर को बता सकते हैं। और ईश्वर आपके आसपास रहते हैं हर टाइम, हर समय आपके आसपास रहते हैं। तो आप कभी भी दुखी हो, आपके दिल में कोई बात हो, बहुत खुशी वाली हो या फिर बहुत दुख वाली हो, तो आप उनसे शेयर किया करें। ज़रूरी नहीं है कि आप मंदिर जाएं तभी बोलें, आप अपने रूम में बैठ कर के भी बोल सकते हैं। आप अकेले बैठे हैं, आपके मन में कोई बात आ रही तो आप मन ही मन में ईश्वर से बोल सकते हैं। ईश्वर हर जगह है, आप उनको कहीं भी महसूस करके उनसे अपनी बातें शेयर कर सकते हैं, वो आपकी बातों को सुनेंगे। तो प्लीज़ डियर आप अपनी बातें किसी से शेयर मत करें, क्योंकि आप कुछ नया करने के बारे में सोचते हैं और आप किसी से बता देते हैं तो फिर वो चीज़ें नहीं होती तो आपको लगता है ये चीज़ें क्यों नहीं हुई। तो आप अपनों से भी ज़्यादा बातें शेयर मत किया करें, क्योंकि वो सिर्फ आपके अपने बनने का दिखावा कर रहे हैं, लेकिन वो दिल से आपके अपने हैं नहीं। आपको बहुत समझदारी रखनी है और ज़िंदगी में हर एक कदम पे आपको बहुत ध्यान देना है, कौन सी बात किसे बतानी है, कौन सी बात किसे नहीं बतानी है, क्योंकि आप बहुत मासूम हैं, आपके अंदर चालाकियाँ नहीं हैं, आपको ज़्यादा चालाकियाँ नहीं आती हैं कि ये बात इससे बतानी है कि नहीं बतानी है। आप हर एक चीज़ हर किसी से बता देते हैं, आपसे कोई भी कुछ भी पूछता है आप बता देते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको नहीं करनी है, कुछ चेंजेस लाने हैं आपको अपनी ज़िंदगी में और सब कुछ आपकी लाइफ में ठीक होने लगेगा। आपकी आदत नहीं है किसी से कुछ छुपाना, किसी से कुछ झूठ बोलना, लेकिन लोग आपकी तरह नहीं हैं। ईश्वर का आपके लिए मैसेज है, जो लोग जैसे हैं उनको वैसे ही आप दीजिए। अगर आप सब कुछ बताते रहेंगे तो ये आपके साथ धोखा करते रहेंगे। तो प्लीज़ डियर आप अपनी बातें ज़्यादा किसी से शेयर मत करिए, आप अपनी बातें खुद तक रखिए, सिर्फ ईश्वर को बताइए और किसी को मत बताइए। कुछ लोग हैं कोई ऑनलाइन बिजनेस करना चाहते हैं, बहुत टाइम से बिजनेस करना चाहते हैं, लेकिन उसमें उनको सक्सेस नहीं मिल रही है।
कुछ लोग हैं जो बिजनेस कर रहे हैं, काफ़ी टाइम से कर रहे हैं, लेकिन उसमें उन्हें सक्सेस नहीं मिल रही है। तो डियर अब आपको मिलने वाली है। आपको लगता है कि कुछ होगा कि नहीं होगा, ये ऑनलाइन बिजनेस में हम टाइम तो वेस्ट नहीं कर रहे, तो ऐसा नहीं है, आपको इसमें सक्सेस मिलेगी और बहुत जल्द अब मिलने वाली है। अब आपका डिवाइन टाइमिंग आ गया है, आपको इसमें सक्सेस मिलेगी, लेकिन आपको पॉजिटिव रहना है। ऐसा नहीं है कि आज पॉजिटिव रह रहे हैं, आज सक्सेस मिलेगी मिलेगी मिलेगी, लेकिन कल फिर नेगेटिव हो गए, ऐसा नहीं करना है। और आपको बहुत पॉजिटिव रहना है और मेडिटेशन करना है। और आपको पता है नवरात्रि का टाइम चल रहा है, अगर आप इस टाइम पे पॉजिटिव एनर्जी से बिल्कुल मन से पॉजिटिव हो करके कोई भी चीज़ अपने लिए पॉजिटिव मैनिफेस्ट करते हैं, पॉजिटिव चीज़ अपने लिए, अपने पर्सन को मत मैनिफेस्ट करने लगना कि वो नेगेटिव है, वो आपसे बात नहीं करते, थर्ड पार्टी पीछे भाग रहे हैं और आप हैं कि उनके पीछे भाग रहे हैं। अपने लिए पॉजिटिव चीज़ें मैनिफेस्ट कर सकते हैं, जैसे आपकी फैमिली में कुछ ठीक नहीं है, या फिर आपको करियर में सक्सेस चाहिए, या फिर आप स्टेबल होना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं, अभी आप कुछ कर नहीं रहे, तो डियर आप खुद के लिए पहले कुछ मांगिए। खुद को आप स्टेबल कर लेंगे, खुद को बहुत पॉजिटिव कर लेंगे, तो जो लोग अभी नेगेटिव हैं, जो लोग आपको समझते नहीं हैं, वो लोग आपको समझने लगेंगे। आपके पर्सन हो, आपकी फैमिली हो, आपके रिलेटिव हो, आपके पड़ोसी हो, कोई भी हो, अगर आप स्टेबल हो गए, आपको बहुत सक्सेस मिल गई, आपकी पर्सनल लाइफ में बहुत सारे चेंजेस आ गए, तो ये सारे लोग अपने आप चेंज हो जाएंगे, इन्हें आपको चेंज नहीं करना पड़ेगा। तो डियर पहले आप खुद को चेंज करिए, पहले आप खुद के लिए सब कुछ पॉजिटिव करिए, सब कुछ बाद में अपने आप सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो डियर नवरात्रि का टाइम है, आप इस टाइम पॉजिटिव तरह से कुछ भी मैनिफेस्ट करेंगे वो आपको मिलेगा, लेकिन नेगेटिव नहीं होना है। आपको भरोसा रखना है, पूरा भरोसा रखना है कि ये आपको मिलेगा, और मेडिटेशन ज़रूर करना है। इस टाइम आपकी लाइफ में कुछ अच्छा हो या फिर बुरा हो, कुछ भी हो, लेकिन आपको ईश्वर पे हमेशा भरोसा रखना है और आपको इस टाइम ग्रेटिट्यूड का मेडिटेशन करना है। कुछ भी हो, अच्छा हो बुरा हो, कुछ भी हो, आपको पता है अगर लाइफ में बुरा टाइम नहीं आता है तो इंसान कभी कुछ कर नहीं पाता है, कभी कुछ नहीं कर पाता है। जो लोग बहुत सक्सेस मुकाम हासिल कर चुके हैं या फिर कर रहे हैं, उन लोगों ने भी बुरा टाइम देखा है।
किसी ने अपने पार्टनर से धोखा खाया है, किसी ने अपनी फैमिली से धोखा खाया है, किसी ने बहुत करीबी ऐसे इंसान से धोखा खाया है जितना वो किसी पे भरोसा नहीं करते थे उन पे करते थे, उनसे धोखा खाया है, या फिर उनकी लाइफ में कुछ ऐसी घटना घटी है जिससे वो अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ बदले हैं, समझ रहे हैं? तो कुछ ना कुछ उनकी ज़िंदगी में हुआ है। हो सकता है कि किसी की बात उन्हें बुरी लग गई है, कुछ लोग उन्हें ट्रोल करते थे, कुछ लोग उन्हें बोलते हों, तब उन लोगों ने बहुत स्ट्रांग तरीके से एक्शन लिया अपनी ज़िंदगी के लिए, तब वो लोग कुछ कर पाए हैं। अगर आप अपनी फैमिली में भी किसी की बातें अगर पूछेंगे कि यहाँ तक का सफ़र कैसा रहा है, अगर आपके फैमिली में भैया है, मम्मा है, पापा है, उनसे भी उनकी ज़िंदगी के बारे में आप पूछेंगे, सिस्टर हैं, कि उनकी ज़िंदगी का अभी तक सफ़र कैसा रहा है। आपके फैमिली में, आपके रिलेटिव में किसी ने भी अगर बहुत सक्सेस हासिल की है तो उनका सफ़र कैसा रहा है। बहुत स्ट्रांग जब तक कोई चीज़ नहीं होती है ज़िंदगी में तब तक बहुत कम लोग सक्सेस हासिल कर पाते हैं, अपनी ज़िंदगी में बहुत कम लोग पॉजिटिव कर पाते हैं, कुछ अलग कर पाते हैं। तो आपकी लाइफ में ये सारी चीज़ें हो रही हैं, इसलिए हो रही हैं ताकि आप लोगों से बहुत कुछ अलग कर सकें। आपको पता है डॉगियों के लिए ज़िंदगी में प्रेम बहुत था, हमें हमारी फैमिली है, उन लोगों के दिल में जानवरों के लिए और लोगों के लिए बहुत प्रेम था और हमेशा जैसे पास में कोई डॉगी है तो उसे भोजन दे दिया, इतना प्रेम था। कहीं गए कोई दिख गया तो मतलब प्रेम है। पर जब हमारे घर के आसपास बहुत सारे डॉगी थे, उनको जहर दे करके किसी ने मार दिया, सारे डॉगियों को मार दिया, तो ये एक घटना घटी ज़िंदगी में। इसे अगर सोच करके सिर्फ रोते रहते और छोड़ देते, ख़त्म हो जाती बात, तो फिर ख़त्म हो जाती ना। लेकिन इससे कुछ सीखा और जब ये घटना हुई तब और जानवरों के लिए और ज़्यादा प्रेम बढ़ा कि बहुत सारे लोग डॉगी होते हैं जो भूखे हैं यहाँ पे, तो उन लोगों के बारे में बहुत कुछ सोचने लगे। तो इस तरह से कुछ अलग किया। अब ऐसा काम शुरू हो गया है कि घर में भाई, सिस्टर, हम सभी लोग कोई भी कहीं भी जाता है तो डॉगी के लिए बैग में कुछ ना कुछ ज़रूर रख कर ले जाते हैं। और बाहर जाते हैं तो क्यों ना एक डॉगी, दो डॉगी किसी को भी कुछ खिला कर ज़रूर आते हैं। मार्केट जाएं, अपने काम के लिए जाएं, मंदिर जाएं, कहीं भी जाएं तो एक डॉगी को क्यों ना खिला के आएं, लेकिन खिला कर ज़रूर आते हैं।
जानवरों से मिलकर ज़रूर आते हैं। तो ये चीज़ें पहले शायद नहीं हो पाती कभी भी, अगर उन डॉगियों के साथ ऐसा नहीं होता तो। तो इसीलिए आपकी ज़िंदगी में भी बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, इसलिए हो रही हैं क्योंकि आपको कुछ अलग करना है, सबसे अलग करना है। ज़रूरी नहीं है कि आपकी फैमिली में कोई जॉब कर रहा है तो बहुत अच्छी जॉब है, कोई बिजनेस कर रहा है तो बहुत सक्सेस है, तो आपके लिए भी वही बना है, शायद आपके लिए कुछ और बना है। और जब तक आप इन सब चीज़ों से, तकलीफ़ों से निकलेंगे नहीं तो आप वहाँ तक कैसे पहुँचेंगे? आपकी ज़िंदगी ईश्वर का मैसेज है कि एक पानी की तरह होना चाहिए, जैसे बहता हुआ पानी होता है ना, रुकता नहीं है, पत्थर हो, पेड़ हो, कुछ भी हो, पानी रुकता नहीं है, बहता रहता है। तो आपको अपनी ज़िंदगी इसी तरह से बनानी है। आपकी ज़िंदगी में खुशी का टाइम हो, गम का टाइम हो, कुछ भी हो, लेकिन आपको उसी में ठहर नहीं जाना है, बहते रहना है, बहते रहना है, बढ़ते रहना है। और मेडिटेशन हमेशा करना है। और आपकी लाइफ में जो भी नेगेटिव हो रहा है तो वो सारी चीज़ें आपकी लाइफ में बदलने वाली हैं। आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हैं और बहुत सारे लोग हैं जो कोई जॉब करना चाहते हैं, कोई बिजनेस करना चाहते हैं, कुछ बड़ा करना चाहते हैं। अभी वो सिर्फ अपनी फैमिली के बारे में सोच रहे हैं, अपने बारे में सोच रहे हैं, लेकिन डियर आप कुछ स्पिरिचुअल करने आए हैं। आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हैं, लेकिन अभी आप थोड़ा सा आगे और बढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि आपके लिए सही मायनों में क्या काम है, ईश्वर ने आपको इस दुनिया में किस काम के लिए भेजा है। तो इसके लिए आपको मेडिटेशन करना पड़ेगा, आपको मेडिटेशन करना पड़ेगा और बहुत पॉजिटिव रहना पड़ेगा और आपको अपनी इंट्यूशन पे ध्यान देना पड़ेगा। बहुत सारे लोगों को ईश्वर मैसेज दे रहे हैं सपनों के माध्यम से, लेकिन कुछ लोग हैं जो सपने पे ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो डियर, सपनों पे आपको ध्यान देना है और आपको हमेशा पॉजिटिव रहना है। आपको सपने आ रहे हैं तो आपको ध्यान देना है कि किस तरह के सपने आ रहे हैं, क्या सपने में आपके बहुत ज़्यादा आ रहा है। बहुत सारे लोग हैं जिन्हें सपने में ईश्वर बहुत आ रहे हैं। बहुत सारे लोग हैं जो कोई अजीब सी जगह देखते हैं, जैसे खंडर टाइप का देखते हैं और वहाँ पे बहुत सारे भूखे लोग रहते हैं, अजीब सी चीज़ें देखते हैं जो उन्होंने अभी तक शायद देखा भी नहीं है, लेकिन उनकी लाइफ में सपने ऐसे बहुत आते हैं। तो डियर, आप ईश्वर का काम करने आए हैं, आप आम इंसान की तरह हैं, लेकिन आपकी आत्मा जो है ना वो आम इंसानों की तरह इस दुनिया में नहीं आई है। आप ईश्वर का काम करने आए हैं, आप कुछ करेंगे, कोई जॉब करें, कोई बिजनेस करें, उसमें आपको सक्सेस बहुत मिलेगी। आप खुद के लिए भी बहुत कुछ करेंगे और दूसरों के लिए बहुत कुछ करेंगे। आप स्पिरिचुअल करने आए हैं तो डियर आपको सक्सेस बहुत मिलेगी, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा। अभी ईश्वर आपकी परीक्षाएं ले रहे हैं कि जब आपको ईश्वर ने इस दुनिया में भेजा था तब तो आप उनके काम के लिए आए थे, आप उनका काम करने आए थे, लेकिन क्या आप उसमें खरे उतर सकते हैं?
इसलिए अभी आपकी परीक्षाएं ले रहे हैं ईश्वर, तो आपको निराश नहीं होना है, आपको ईश्वर का हाथ पकड़ कर रखना है। ईश्वर आपके साथ हैं, कैसी भी परिस्थिति हो ईश्वर आपके साथ है, ईश्वर आपके हर कदम पे साथ है, वो आपको कभी गिरने नहीं देंगे। आपके पास पैसा हो या ना हो, अगर आपका कोई ज़रूरी काम है तो वो आपका काम रुकेगा नहीं। और डियर, आपको सक्सेस मिलेगी और आपको कभी भी हार नहीं मानना है, कभी भी निराश नहीं होना है। और बहुत सारे लोग हैं जो अपने पर्सन के लिए बहुत परेशान हो रहे हैं, बहुत सारे लोग मैरिड हैं, उनकी लाइफ में कोई थर्ड पार्टी है, और कुछ लोग हैं जिनके पर्सन अभी किसी और की वजह से उन्हें छोड़कर चले गए हैं। कुछ लोग हैं जो मैरिड हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है, उनकी लाइफ में कोई आ गया है और आप बहुत निराश हो रहे हैं, आप बहुत दुखी हो रहे हैं। तो इस बार का आपके लिए मैसेज है कि आप निराश मत होइए, ये टाइम है आपको खुद को जानने के लिए। दुनिया को तो हर कोई देखता है, दूसरों को तो हर कोई जानता है, लेकिन ये टाइम है कि आपको खुद को जानना है, खुद को समझना है। और जो आपके पर्सन है जो थर्ड पार्टी की वजह से आपको समझ नहीं रहे, वो आपको समझेंगे। उनका कुछ कर्मा है जिसकी वजह से वो अभी आपको नहीं समझ रहे हैं, लेकिन उनका कर्मा बहुत जल्दी क्लीन होगा अगर आप मेडिटेशन करेंगे। आपको मेडिटेशन करना है। बहुत सारे लोग हमें कमेंट भी कर रहे हैं कि किसी दूसरे के लिए अगर मेडिटेशन करना हो तो कैसे करें, किसी और के कर्मा को क्लीन कैसे करें। लेकिन डियर, ऐसा नहीं है कि आज कर लिया कर्मा क्लीन तो हो गया क्लीन। ये आपको करते रहना है और पॉजिटिव रहना है। आपको ये सोचना है कि आपने ये किया है तो आपको करते ही रहना है और नेगेटिव नहीं होना है। अगर आपको किसी के लिए कुछ करना है, मेडिटेशन करना है, उन्हें हील करना है, तो आप उनके बारे में सोच करके मेडिटेशन करिए। संकल्प कर लीजिए कि ये मेडिटेशन आप उनके लिए कर रहे हैं, इसका जो भी फल है वो उनको मिलना चाहिए, उनका कर्मा क्लीन होना चाहिए। आप उनके नाम से संकल्प करके, उनके बारे में सोच करके, जो आपकी और उनकी पॉजिटिव चीज़ें हैं, पॉजिटिव बातें हैं, उन्हें सोच करके आप उनके लिए कर सकते हैं मेडिटेशन। इसे डिटेल में हम किसी वीडियो में बताएंगे, बहुत सारे लोगों के कमेंट आ रहे हैं तो बहुत जल्दी इस पे वीडियो बनाएंगे। तो डियर, आप अपने पर्सन का कर्मा क्लीन कर सकते हैं, उनके बारे में सोच करके मेडिटेशन कर सकते हैं, मंत्रा चैंटिंग कर सकते हैं, कर्मा क्लीन का मेडिटेशन कर सकते हैं। और आपको ज़्यादा उनके पीछे भागना नहीं है। इस बार का आपके लिए मैसेज है कि अगर वो अभी आपसे बात नहीं कर रहे, वो आपको समझ नहीं रहे हैं, तो आपको ज़्यादा उनके पीछे नहीं भागना है, ज़्यादा ना उनसे लड़ाइयाँ करनी है, ना ज़्यादा सवाल जवाब करिए उनसे। आप अपने बारे में सोचिए और आप मेडिटेशन करिए, आप मेडिटेशन करिए और उनसे टेलीपैथी करिए।
उन्हें मतलब सामने से कोई बात मत बोलिए कि आप कहाँ बात कर रहे हो, आप कहाँ हो, आप क्यों बात नहीं कर रहे हो, अब क्या हो गया, ये सब चीज़ें ज़्यादा मत करिए। आप टेलीपैथी का बहुत सारे वीडियो भी हैं और हमने भी टेलीपैथी पे वीडियो बनाया है, आप उसे भी देख सकते हैं। आपको टेलीपैथी करना है और उन्हें लव वाइब्रेशन भेजना है। जो भी आपकी पॉजिटिव बातें हैं, जो भी आपका बहुत खूबसूरत टाइम है, जिस टाइम आप बहुत साथ में थे, बहुत प्यार से बातें करते थे, वो आपको समझते थे, आप उन्हें समझते थे, वो सारी चीज़ें उन्हें टेलीपैथी के माध्यम से बतानी है। लव वाइब्रेशन भेजना है आपको और निराश नहीं होना है। आपको ये सोचना है कि एक दिन में सब कुछ बदलता नहीं है। आपके पर्सन भी एक दिन में आपसे दूर नहीं हुए, वो काफ़ी टाइम से बात कर रहे थे, धीरे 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 बहुत ज़्यादा बात करने लगे, फिर आपको पता चला है। एक दिन में वो दूर नहीं हुए, ये काफ़ी टाइम से दूर हो रहे थे आपसे, लेकिन पता आपको बाद में चला है। तो इसी तरह से आपको एक दिन में मेडिटेशन से सब कुछ नहीं मिलेगा, आपको करते रहना है और आपको पॉजिटिव होना है और आपको पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव नहीं होना है। आपकी लाइफ में जो भी प्रॉब्लम है वो सारी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी और आपको हमेशा पॉजिटिव रहना है। कुछ लोग हैं जिनकी फैमिली में बहुत सारे प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, उन्हें लगता है कि ये सारे प्रॉब्लम कब ख़त्म होंगे। डियर, डिवाइन टाइमिंग आपका आने वाला है और बहुत जल्द आपकी फैमिली में सब कुछ ठीक हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो मेडिटेशन कर रहे हैं, बहुत पॉजिटिव रहते हैं और आपकी फैमिली में इतना बुरा टाइम होने के बाद भी आपकी फैमिली हमेशा पॉजिटिव रहती है, किसी के साथ कभी कुछ धोखा करने के बारे में नहीं सोचती हैं। उनकी जो परीक्षाएँ थी, कुछ लोगों ने, कुछ लोगों की फैमिली पे ब्लैक मैजिक भी किया था, तो वो सारी चीज़ें ख़त्म होने वाली हैं। आप बहुत पॉजिटिव हैं। बहुत सारे लोग तो नेगेटिव एनर्जी को क्लीन करने वाला मेडिटेशन भी कर रहे हैं और जो भी चीज़ें हैं वो भी कर रहे हैं नेगेटिविटी को क्लीन करने के लिए। तो डियर, आपकी फैमिली में सब कुछ ठीक होने वाला है। कुछ लोग हैं जिनकी फैमिली में कोई बीमार है या फिर उनके पर्सन की तबीयत ठीक नहीं है, तो उन्हें बहुत टेंशन हो रही है। तो इस वर्क आपके लिए मैसेज है कि आप ज़्यादा टेंशन मत लीजिए। ये शरीर का नियम है सही रहना, बीमार होना। अगर कोई इंसान बीमार हो गया तो इतना सीरियस होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक हो जाएंगे। जो ध्यान करते, जो मेडिटेशन करते, जो पॉजिटिव रहते, उनकी लाइफ में भी ये चीज़ें होती हैं। ऐसा नहीं है कि वो कभी बीमार नहीं होते हैं। डॉक्टर भी हैं जो दूसरों का इलाज करते हैं, लेकिन वो भी बीमार पड़ जाते हैं, वो भी बीमार हो जाते हैं, उन्हें भी दवाइयों की ज़रूरत पड़ती है। तो इसी तरह से आपको ज़्यादा नेगेटिव नहीं होना है। ये एक सिर्फ शरीर की चीज़ें हैं जो कभी-कभी हो जाती हैं कि बीमार हो गए वो और अभी ठीक नहीं है, उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं है, तो डियर आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वो ठीक हो जाएंगे। लेकिन आपको पॉजिटिव रहने की बहुत ज़रूरत है। अगर आप पॉजिटिव नहीं रहेंगे तो सभी लोग तो नेगेटिव हैं, एक आप ही तो हैं जो एक ऊर्जा है, जो पॉजिटिविटी की ऊर्जा है। जो आप पॉजिटिव रहेंगे तो सभी लोग कुछ ना कुछ तो पॉजिटिव होंगे। तो डियर आप जितना ज़्यादा पॉजिटिव रहेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा होगा और आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ आपकी लाइफ में ठीक होगा। आप अपना ध्यान रखिए और अपने अपनों का ध्यान रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल मत सोचिए। आप जो चाहते हैं आप उसे पॉजिटिव तरह से मैनिफेस्ट करिए, वो आपको ज़रूर मिलेगा। अगर डियर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपके प्यारे प्यारे कमेंट हमें बहुत मोटिवेट करते आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। अगर डियर आप इस चैनल पर नए हैं, आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। जय श्री कृष्णा। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? I hope आप स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल स्पिरिचुअल लव ट्रिपल टू में। हम ईश्वर से आपके लिए प्रार्थना करते हैं आपकी जो भी विश है वो सारी विशेष पूरी हो जाए, आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिले। डियर आपके लिए ईश्वर का क्या संदेश है, ईश्वर आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं? तो बहुत सारे लोग हैं जो किसी को मैनिफेस्ट कर रहे हैं, बहुत सारे लोग हैं कोई न्यू पर्सन को मैनिफेस्ट कर रहे हैं और बहुत सारे लोग हैं अपने पार्टनर को ही मैनिफेस्ट कर रहे हैं। तो डियर आपका ये मैनिफेस्टेशन पूरा होने वाला है, बहुत टाइम से कर रहे हैं आप लोग और बहुत पॉजिटिव तरह से कर रहे हैं। तो डियर आपका ये जो मैनिफेस्टेशन है ये पूरा होने वाला है, आप जो चाहते हैं वो मिलने वाला है। कुछ लोग हैं जो अपने करियर के लिए कुछ करना चाहते थे, कुछ पाना चाहते थे, कुछ भी बिजनेस करना चाहते थे, कोई भी बिजनेस करना चाहते थे, तो बहुत टाइम से मैनिफेस्ट कर रहे थे या फिर बिजनेस में और ज़्यादा सक्सेस पाने के लिए मैनिफेस्ट कर रहे थे। बहुत पॉजिटिव थे, बहुत पॉजिटिव तरह से मेडिटेशन कर रहे थे, बहुत कुछ पॉजिटिव कर रहे थे। डियर अब आपकी ये विश पूरी होने वाली है, बहुत जल्द ये विश आपकी पूरी होने वाली है। और कुछ लोग हैं जो अपने पर्सन से शादी करने के लिए बहुत टाइम से मेडिटेशन कर रहे थे और अपनी फैमिली को मनाने की कोशिश कर रहे थे बहुत टाइम से। उन्हें ऐसा लगता था कि उनकी फैमिली कब मानेगी और वो अपनी फैमिली के ख़िलाफ़ जा कर के कभी कुछ नहीं करेंगे। उन्हें लगता था कि फैमिली भी साथ हो और पर्सन भी साथ हो।
एक को पा करके आप पूरी ज़िंदगी खुश नहीं रह सकते थे। तो डियर, आपकी ये विश पूरी होने वाली है। ईश्वर का आपके लिए मैसेज है कि बहुत जल्द आपकी फैमिली मानने वाली है, क्योंकि जो आपके पर्सन का कर्मा था वो क्लीन हो चुका है और अब आपके रिश्ते में कोई भी कमी नहीं होगी। जो भी बाधाएं आ रही थी, जो भी मतलब नेगेटिव एनर्जी थी, वो अब कुछ भी नहीं कर पाएगी। और अगर आपके पर्सन की फैमिली नहीं मान रही है तो डियर वो भी मान जाएंगी और आपकी शादी आपके पर्सन से हो जाएगी। आप बहुत टाइम से मैनिफेस्ट कर रहे थे तो ये पूरा होने वाला है। कुछ लोगों के लिए मैसेज है कि कुछ लोगों के पर्सन हैं जो नेगेटिव हैं, लेकिन आप उन्हीं को मैनिफेस्ट कर रहे हैं। आप समझ पाएंगे, हम उनका नेचर बता रहे हैं, आप समझ पाएंगे कि ऐसे आपके पर्सन हैं तो, तो डियर अभी आपको बहुत टाइम लगेगा और आपको लेकिन नेगेटिव नहीं होना है। कुछ लोग हैं जिनके पर्सन अभी उन्हें समझते नहीं हैं, खुद गलती करते हैं लेकिन आपको ही गलत साबित करने की कोशिश करते हैं। खुद गलती कर रहे हैं उससे कोई मतलब नहीं, लेकिन आपको गलत साबित कर रहे हैं, आपको ही गलत बोलते हैं। आप तो कभी उनकी गलती पे उन्हें सुनाते भी नहीं हैं, आपको सुनाने का मौका ही नहीं दिया जाता है और वो आपको पहले से ही आपको गलत साबित कर देते हैं, आपको सुना देते हैं। तो डियर आप बहुत टेंशन में रहते हैं। वो आपसे बोलते हैं कि मेल हो या फिर फीमेल हो, अब हम मर चुके हैं आपके लिए, आपका हमारा रिश्ता ख़त्म हो गया है, अब कभी कॉल मत करना, बात मत करना, तुम्हारे जैसा धोखेबाज नहीं देखा, बहुत कुछ सुना रहे हैं। लेकिन वो थर्ड पार्टी के साथ खुश हैं। ऐसा नहीं है कि उनकी लाइफ में कोई है नहीं। कुछ लोग हैं जो कहीं पे मैरिड करने जा रहे हैं, उनकी फैमिली वालों ने रिश्ता देख रखा है, और कुछ लोग हैं जो थर्ड पार्टी के साथ हैं, लेकिन आपको बहुत कुछ बोल रहे हैं, बहुत कुछ नेगेटिव बोल रहे हैं। आप सिर्फ मतलब से जुड़े थे, आप स्वार्थी हैं, आप हर किसी के साथ ऐसा करते हैं, बहुत कुछ आप समझ लीजिए नेगेटिव बातें जितनी होती ना वो सब कुछ आपको बोल देते हैं, लेकिन आप हैं कि आप उनके पीछे ही पागल हैं। तो इस बार का आपके लिए मैसेज है कि आप इनके पीछे मत भागिए, इन्हें आप खुला छोड़ दीजिए, इन्हें आप जाने दीजिए, इन्हें आप जाने दीजिए। आपको लगता है कि आप कॉल मैसेज नहीं करेंगे तो फिर इनको बुरा लगेगा, आप करते रहते हैं, लेकिन जब उनका मन करता है तब वो बात करते हैं। कुछ लोगों के पर्सन हैं जो जब मन करता है तब बात करते हैं और जब मन करता है तो बात नहीं करते हैं। उनका मन करे तो ठीक है, आपका मन करे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो डियर इस बार का आपके लिए बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज है आप इन्हें पॉजिटिव तरह से मैनिफेस्ट करेंगे, एक साल बाद, कुछ महीने बाद ये आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिव होकर के आ जाएंगे। लेकिन आप डर डर कर जिएंगे, जैसे आपको लगता है कि ये आपसे दूर हो जाएंगे, आप इनके बिना रह नहीं पाएंगे, तो फिर क्या होगा? अगर आप इनके कॉल मैसेज का जवाब नहीं देंगे तो क्या होगा? अगर आप इनसे बात नहीं करेंगे, इन्हें बार-बार कॉल मैसेज नहीं करेंगे तो इन्हें लगेगा कि आपकी ज़िंदगी में कोई आ गया है, तो फिर ये आपको गलत समझ करके छोड़ देंगे, फिर क्या होगा? तो इस बार का आपके लिए मैसेज है, अगर आप ऐसा करते रहेंगे, डरते रहेंगे, तो ना आप कभी इनके हो पाएंगे और ना कभी आप इन्हें छोड़ पाएंगे। ना आप घर के रहेंगे, ना आप घाट के रहेंगे, ना आप पूरी तरह से खुश हो पाएंगे और ना आप पूरी तरह से सब कुछ ख़त्म कर पाएंगे। तो आपके लिए इस बार का मैसेज है कि आप ये सारी चीज़ें छोड़ दीजिए, आप ये सारी चीज़ें छोड़ दीजिए। आपसे ये बात करते हैं जब इनका मन करता है, जब नहीं मन करता है तो नहीं भी करते हैं, तब भी आप दुखी रहते हैं। ये आपसे कहीं दूर नहीं जाएंगे, ये आपको दिखाएंगे, बहुत कुछ दिखाएंगे। ऐसा नहीं है कि आपको थोड़ी चीज़ें दिखाएंगे कि बात नहीं कर रहे, गुस्सा कर रहे, बहुत कुछ दिखाएंगे। ऐसा भी आपको दिखाएंगे कि आपने इन्हें धोखा दिया है, आपने इन्हें हर बार चीट किया है। ये हर किसी से आपके बारे में नेगेटिव भी बोलेंगे कुछ टाइम के लिए, लेकिन जब आप इनसे बिल्कुल ख़त्म कर देंगे रिश्ता अपना, दिल से नहीं, बाहरी तरीके से, कॉल मैसेज, मिलना, बात करना, देखना, सब कुछ ख़त्म कर देंगे, तो डियर ये आपके पास पॉजिटिव होकर के आ जाएंगे। इस बार का बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज है कि बहुत सारे लोग हैं जो अपने पर्सन के पीछे भाग रहे हैं और उन्हें लगता है कि ये आपसे दूर चले जाएंगे अगर आपने ज़्यादा ही इनसे नाराज़गी दिखा दी तो। तो डियर ये आपसे कहीं दूर नहीं जाएंगे, ये आपसे कहीं दूर नहीं जाएंगे और आपकी लाइफ में सब कुछ पॉजिटिव होने लगेगा। अगर आप इनसे टेलीपैथी करते रहते हैं, लव वाइब्रेशन भेजते रहते हैं, तो इन्हें आपके सपने आते रहेंगे, आपकी यादें आती रहेंगी, जो आपकी पॉजिटिव चीज़ें हैं वो इन्हें याद आती रहेंगी, इन्हें एहसास होता रहेगा। लेकिन आपको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बनना पड़ेगा। आपको इन्हें कॉल मैसेज नहीं करना है, ना ही इनके कॉल मैसेज का जवाब देना है। अगर ये आपको कुछ बोलते हैं तो आपको सिर्फ इतना बोलना है कि हाँ ठीक है, जैसा आप समझ रहे हो वैसा ही है। ये नहीं कि सफाई पेश करने लगे आप, आप रोने लगे।
आप इनके लिए लोगों से बात करने लगे कि उनसे बात करवा दो, वो गुस्सा हो गए, वो नाराज़ हो गए, अगर आप इनके आसपास किसी को जानते हैं तो। ये सारी चीज़ें आपको नहीं करनी है। बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि ये आपसे दूर नहीं जा सकते, लेकिन जब तक इन्हें आपके प्यार का एहसास नहीं होगा, आप इन्हें पूरी तरह से छोड़ेंगे नहीं। इनके अंदर भी खोने का डर नहीं होगा आपको। जब तक ये आपसे पूरी तरह दूर नहीं जाएंगे, आप इनके ऑप्शन की तरह भी इनके पास नहीं होंगे, तो डियर ये आपके पास पॉजिटिव होकर के वापस आ जाएंगे। लेकिन ये एक दिन में नहीं होगा, दो दिन में नहीं होगा, इसके लिए कुछ महीने भी लगेंगे, कुछ महीने भी लगेंगे और पॉजिटिव रहना है आपको। ये नहीं कि एक दिन टेलीपैथी कर लिया, एक दिन लव वाइब्रेशन कर लिया, एक दिन मेडिटेशन कर लिया, एक दिन मंत्रा चैंटिंग कर लिया, एक दिन पॉजिटिव हो गए, सब कुछ ठीक हो जाना चाहिए, ऐसा नहीं होगा। बहुत सारे लोग हैं कई सालों से रिश्ते में हैं, लेकिन कुछ सालों से, जैसे कुछ लोगों का है दस साल पुराना रिलेशनशिप है, कुछ लोगों का कुछ साल का पुराना रिलेशनशिप है, कुछ महीनों से बात नहीं कर रहे, कुछ सालों से बात नहीं कर रहे, तो डियर वो सारी चीज़ें ठीक करने में भी तो टाइम लगेगा। तो आपको स्ट्रांग होना है और सब कुछ बदलने की कोशिश करनी है पॉजिटिव तरीके से। अगर आप ऐसे करते रहेंगे तो कुछ भी ठीक नहीं होगा। आप पूरी तरह से इनके हो भी नहीं पाएंगे और आप किसी और के हो जाएंगे। खुश तो नहीं रहेंगे, आप इनके बारे में सोचते रहेंगे, इनके बारे में ही सब कुछ आपके दिल दिमाग में चलता रहेगा, लेकिन सब कुछ ठीक नहीं हो पाएगा। सिर्फ सोचने से, सिर्फ बताने से सब कुछ ठीक नहीं होता है, कुछ करना पड़ता है, पॉजिटिव चीज़ें करनी पड़ती है। तो डियर आपको मेडिटेशन करना है और टेलीपैथी करना है, लव वाइब्रेशन भेजना है इन्हें, लेकिन बाहरी जितने रिश्ते हैं वो सारे रिश्ते ख़त्म कर देने हैं इनसे। इन्हें ऐसा लगना चाहिए कि अब आपको फ़र्क नहीं पड़ता। जब आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा तब इन्हें फ़र्क पड़ेगा। अभी इन्हें फ़र्क नहीं पड़ता, आपको फ़र्क पड़ता है। फिर चीज़ें बदल जाएंगी। आप इन्हें दिखाएंगे कि आपको फ़र्क नहीं पड़ता, फिर इन्हें फ़र्क पड़ेगा, फिर ये आपके पीछे आएंगे, ये आपको कॉल मैसेज करेंगे। लेकिन ये करने के लिए पहले स्ट्रॉन्ग बनना पड़ता है। आपको पता है रातों रात सक्सेस नहीं मिलती किसी चीज़ में, बिजनेस में, जॉब में, करियर में, किसी भी चीज़ में सक्सेस नहीं मिलती। तो डियर ये तो पूरी ज़िंदगी की बात है, ये तो आपके पार्टनर की बात है, तो ये एक दिन में, दो दिन में कैसे ठीक हो जाएंगे? तो आपको कुछ टाइम इन्हें ऐसा एहसास कराना है कि अब आपको इनकी बातों से, इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
आपको कुछ टाइम तक एहसास कराना है। और ऐसा भी नहीं करना है कि आपने एक हफ्ते तक किया और फिर इन्हें आपकी याद आई, फिर इनके पास कोई नहीं है, ये आपके पास आ गए, आपसे बात करने लगे, आपसे माफ़ी मांगने लगे और आपको लगा कि सब कुछ ठीक हो गया। ऐसा नहीं करना है। कुछ महीने तक आपको इन्हें इग्नोर करना है। अगर आप पॉजिटिव तरह से इन्हें बदलना चाहते हैं, सच में बदलना चाहते हैं, सिर्फ बातें नहीं करना चाहते, बदलना चाहते हैं, तो डियर आप ऐसा ज़रूर करिएगा। इस बार का आपके लिए मैसेज है, अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी लाइफ में सब कुछ पॉजिटिव होगा, जो आप चाहते हैं वो सब आपको मिलेगा। बहुत सारे लोग हैं जो करियर में सक्सेस पाना तो चाहते हैं लेकिन करना कुछ नहीं चाहते हैं। उन्हें लगता है कि हर चीज़ बनी बनाई मिल जाए बस। सक्सेस हासिल करना चाहते हैं, हर किसी की तरह स्टेबल होना चाहते हैं, बहुत सक्सेस हासिल करना चाहते हैं, लेकिन करना नहीं चाहते। उनके अंदर आलस्य है, उन्हें लगता है कि आज नहीं कल कर लेंगे, कल नहीं परसों कर लेंगे। ऐसे कहते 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 दिन टलता जाता है। उन्हें लगता है कि अभी इतना ज़रूरी क्या है, जब होगा तब एकदम से कर लेंगे। तो डियर ऐसा नहीं करना है, अपने आलस्य को छोड़ना है। आपको अपने करियर में अगर सच में सक्सेस हासिल करनी है, कुछ बदलना है अपनी ज़िंदगी में, तो आपको आलस्य छोड़ना होगा। बहुत सारे लोग हैं जो अभी कोई काम नहीं करते हैं, लेकिन वो अपनी फैमिली के लिए बहुत कुछ करना चाहते हैं। वो सोचते हैं कि ज़्यादा कुछ करना भी ना पड़े और सब कुछ हो भी जाए। तो डियर इसके लिए आपको कर्म करने पड़ेंगे। और ये भी है कि कर्म के हिसाब से आपको तुरंत फल मिले ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन आपको अपना आलस्य छोड़ कर के आगे बढ़ना है। और जो भी आप अपनी फैमिली के लिए करना चाहते, अपने लिए करना चाहते, वो सब आप कर पाएंगे जब आप अपने लिए स्ट्रॉन्ग तरीके से कुछ करने लगेंगे। आप किसी भी काम को सबसे पहले रखेंगे, अपनी जॉब को, अपने बिजनेस को, अपने किसी भी काम को, तो डियर उसमें आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी, ज़रूर से ज़रूर मिलेगी। बहुत सारे लोग हैं जो अपनी फैमिली के लिए बहुत कुछ करना चाहते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो अभी रेंट पे रह रहे हैं और वो चाहते हैं कि उनका खुद का घर हो जाए। तो इस बार का आपके लिए मैसेज है कि आप बहुत पॉजिटिव हैं, आप किसी के साथ कभी गलत नहीं करते, हर किसी को बहुत अच्छे से समझते हैं। अगर आप भूखे हैं तो इससे कोई फ़र्क नहीं, लेकिन आपके पास है तो आप दूसरे को दे देते हैं खाने के लिए। तो डियर आप बहुत प्योर सोल हैं, आपकी जो भी परीक्षाएं थी वो ख़त्म होने वाली हैं। आप बहुत अनुभवी पर्सन बन चुके हैं, आपको ज़िंदगी का बहुत अनुभव हो चुका है। आपको लगता है कि अभी आप बहुत बड़े नहीं हो गए, बहुत उम्र नहीं हो गई आपकी, लेकिन आपके पास ज़िंदगी का ज्ञान बहुत है। ज़िंदगी में कैसे कैसे लोग आते हैं, ज़िंदगी में कैसी कैसी बातें होती हैं, जब अच्छा टाइम होता है तो कैसा लोग बात करते हैं, जब बुरा टाइम होता है तो लोग कैसे बात करते हैं। तो डियर, ये सारी चीज़ें ईश्वर आपको सिखाना चाहते थे, तो वो चीज़ें अब आपकी पूरी हो गई हैं। अब आपकी लाइफ में सब कुछ बदलने वाला है, सब कुछ पॉजिटिव होने वाला है। जैसे कोई काम होता है, उसे करने के बाद उसका जो रिज़ल्ट मिलता है वो बहुत अच्छा मिलता है ना, पॉजिटिव। बहुत सारे लोगों को नेगेटिव भी मिलता है, बहुत सारे लोग गलत होते हैं जो किसी के काम को समझते नहीं है, लेकिन ईश्वर का काम कर रहे थे आप, तो डियर उसका फल मिलने वाला है आपको और पॉजिटिव मिलने वाला है। ईश्वर आपकी लाइफ में सब कुछ बदलने वाले हैं। तो कुछ लोग हैं जो खुद का घर लेना चाहते थे, रेंट पे रहते थे, बहुत सारे लोगों की बातें सुनते थे, बहुत प्रॉब्लम भी होती थी, बहुत सारी चीज़ें होती थी। तो डियर ये सपना आपका पूरा होने वाला है। आप आपके जो भी पॉजिटिव ख्वाब है ना, वो पूरे होने वाले हैं। ईश्वर आपसे बोलना चाहते हैं कि ईश्वर आपके हर कदम पे आपके साथ थे और साथ हैं और साथ रहेंगे। आप जिस तरह से ईश्वर पे भरोसा बनाकर रखते हैं, अच्छा टाइम हो या फिर बुरा टाइम हो, आपको लगता है कि सब कुछ ईश्वर कर रहे हैं। आपकी लाइफ में कुछ भी हो रहा है ईश्वर कर रहे हैं। आपका ईश्वर पे भरोसा जो है ना, वो कभी डगमगाया नहीं। बहुत सारे लोग होते हैं जिनके लाइफ में बहुत कुछ पहले अच्छा होता है फिर बुरा हो जाता है, तो वो अच्छे टाइम को, अच्छे काम को भूल जाते हैं और कहते हैं कि मेरी लाइफ में कभी कुछ ठीक होता ही नहीं है। लेकिन आप ऐसे हैं कि आपकी लाइफ में कितना भी बुरा हो, कितना भी बुरा टाइम हो, लेकिन आप ईश्वर को कभी कुछ नहीं कहते हैं। आप सिर्फ ईश्वर से कहते हैं कि सब कुछ ठीक कर देना और हमेशा साथ रहना। आप ईश्वर पे भरोसा हमेशा बना कर रखते हैं। तो डियर आपको सब कुछ पॉजिटिव मिलने वाला है, आपकी सारी विशेष पूरी होने वाली हैं, आप जो चाहते हैं वो आपको मिलने वाला है। कुछ लोग हैं जो मैरिड लाइफ से बहुत दुखी थे लेकिन अपने पर्सन से दूर हो चुके हैं। कुछ लोग हैं जो मैरिड हो चुकी थी लेकिन उनके पर्सन उन्हें समझते नहीं थे, उन्हें बहुत कुछ सुनाते थे, उनकी फैमिली भी बहुत कुछ सुनाती थी और आपके पर्सन की फैमिली आपकी फैमिली को भी बहुत कुछ सुनाते थे। तो डियर आप बहुत दुखी हो चुके थे, सब कुछ बर्दाश्त कर कर के बहुत टेंशन में आ चुके थे, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा था। आपको लगता था कि लोगों की बातों की वजह से, समाज की वजह से कब तक ऐसे दुख को देखेंगे। लोग पूरी ज़िंदगी कहते रहते हैं, ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है लोगों के बारे में सोच सोच के। तो आप बहुत हिम्मत करके इस रिश्ते से निकल चुके हैं। कुछ लोग हैं जो निकलने की कोशिश कर रहे हैं, उन्हें लगता है कि जब इस रिश्ते में खुशी नहीं है तो फिर निभाने से क्या फ़ायदा।
तो आपने जब ये सोचा ना, आपका कर्मा क्लीन हो चुका था और आप अपने लिए पॉजिटिव रास्ते पे निकल चुके हैं। आपके लिए पॉजिटिव हर चीज़ होने वाली है। कुछ लोग हैं जो अपने पर्सन से अलग हो चुके हैं, हमेशा के लिए अलग हो चुके हैं और किसी जॉब की तैयारी कर रहे हैं। तो डियर, ये जॉब आपको मिलने वाली है। इस बार का आपके लिए मैसेज है कि आपको निराश नहीं होना है। और बहुत सारे लोग हैं जो आपको बहुत कुछ सुनाते थे, आपके पर्सन के जो फैमिली वाले थे वो भी बहुत कुछ आपको नेगेटिव बोलते थे, वो सारी बातें अभी आपके दिल में हैं। रिश्ता ख़त्म हो गया है लेकिन उनकी बातें, लोगों की बातें दिल में हैं, वो ख़त्म नहीं हुई हैं। तो डियर, इस बार का आपके लिए मैसेज है, आप किसी जॉब की या फिर कोई बिजनेस करने की कोशिश कर रहे हैं तो डियर उसमें आपको सक्सेस मिलेगी, उसमें आपको सक्सेस मिलेगी और लोगों की बातें भी बदल जाएंगी। जो लोग आपको पहले नेगेटिव बोलते थे, नेगेटिव सोचते थे आपके बारे में, वो लोगों बदल जाएंगे, लेकिन उनकी बातों में आपको ज़्यादा भरोसा नहीं करना है। कुछ लोगों के तो अपने ही रिलेटिव हैं जो बहुत कुछ गलत बोलते हैं, बहुत कुछ नेगेटिव बोलते हैं। बहुत सारे लोग तो आपसे बात भी नहीं करते हैं। आप बहुत निराश रहते हैं, आपको लगता है कि आपकी इसमें क्या गलती थी। तो डियर, जब आपका टाइम बदलेगा तो उन लोगों की बातें भी बदल जाएंगी, लेकिन आपको उनसे बात तो करनी है। अगर आपका मन करे, आपका सब कुछ ठीक हो जाए तो आप उनसे बात कर सकते, लेकिन उन पे भरोसा नहीं कर सकते आप। आपको उन पे भरोसा नहीं करना है। और कुछ लोग हैं जो अपनी बातें किसी से शेयर कर रहे हैं, उन्हें अपने लव लाइफ में सब कुछ ठीक नहीं लग रहा है, कोई प्रॉब्लम है। कुछ लोग हैं जो अपने पार्टनर की बातें शेयर कर रहे हैं। तो डियर, आपको ऐसा नहीं करना है। आपको अपनी बातें किसी से शेयर नहीं करनी, अपने पर्सन के बारे में किसी से पूछना नहीं है कि वो ऐसे हैं तो क्या करे क्या ना करे, ये सारी चीज़ें आपको नहीं करनी है। बाहरी लोगों को आपको अपनी बातें नहीं बतानी है। ये जो दुनिया में लोग हैं, आपके पड़ोसी हैं, आपके फ्रेंड हैं, आपकी फैमिली, आपके रिलेटिव, इन लोगों को आपको अपनी बातें नहीं बतानी है अपने पर्सन की। और उनसे आपको ये नहीं पूछना है कि ये ऐसा कर रहे तो क्या करें, ये कैसे हैं, इनके बारे में कुछ बताएं। उन ना उनसे आपको ज़्यादा बात करनी है, ना उनके बारे में किसी को बताना है, और ना डियर आपको नेगेटिव होना है। आपको पॉजिटिव रहना है और ख़ुद से सवाल करना है। अगर आप खुद से सवाल करेंगे ना तो ईश्वर आपको जवाब देंगे, आपके इंट्यूशन के माध्यम से। आपके मन में जो जवाब आएगा आप समझ लेना कि ईश्वर ने आपको जवाब दिया है। आप समझ रहे? जैसे कभी कोई काम करने जाते हैं तो मन में आता है कि नहीं ये गलत हो जाएगा, तो इसी तरह से आपके अंदर से ही जवाब निकलेगा।
लेकिन आपको दूसरों से कोई बातें शेयर नहीं करनी है। आपको ईश्वर से बात शेयर करनी है, लेकिन दूसरों से नहीं करनी है। जिससे आज आप अपने पर्सन की बात शेयर करेंगे, अपने पार्टनर की बात शेयर करेंगे, वो आपको धोखा देंगे। कुछ लोग हैं जो कर भी रहे हैं ऐसा, अपनी बातें शेयर कर रहे हैं, तो डियर उसमें आपको धोखा मिलेगा आगे चल के। कुछ लोगों को कोई ब्लैकमेल कर रहा है। कुछ लोग हैं जो अपने पार्टनर से दूर होने की कोशिश कर रहे थे, उन्हें लग रहा था ये समझेंगे नहीं, लेकिन वो अब आपको अपने साथ रखने की बात कर रहे हैं, आपके साथ रहने की बात कर रहे हैं। तो डियर ये नेगेटिव हैं, इन पे अभी भरोसा नहीं करना है आपको, ये आपको धोखा देंगे, इन पे आपको ज़्यादा भरोसा नहीं करना है। आँख बंद करके बिल्कुल भी भरोसा किसी पे आपको नहीं करना है। आपका भरोसा बहुत टूटा है, लेकिन फिर भी आप हर किसी पे बहुत जल्दी भरोसा कर लेते हैं। तो इस पर का आपके लिए मैसेज है कि इतना सब कुछ होने के बाद आप कुछ सीखते क्यों नहीं हैं? लोग आपको धोखा देते रहते हैं, फिर भी आप धोखा खाने के लिए तैयार रहते हैं। आप लोगों पे भरोसा कर लेते हैं, आपको धोखे क्यों मिलते हैं? ताकि आप सीख सकें। फिर भी आप सीखते नहीं हैं, फिर आप लोगों से धोखा खा जाते हैं। तो ज़्यादा लोगों पे आपको भरोसा करने की ज़रूरत नहीं है और अपनी इंट्यूशन की पे ज़्यादा ध्यान दीजिए आप, आपके लिए अच्छा होगा। और अपनी बातें तो किसी को शेयर मत करिए। अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हैं या फिर आप कहीं जा रहे हैं तो ज़्यादा किसी को शेयर मत करिए, आपके साथ धोखा हो सकता है, कोई भी किसी भी तरह का आपके साथ धोखा कर सकता है, इसलिए आपको ज़्यादा किसी पे भरोसा नहीं करना है। अपने आने जाने तक की बातें आपको ज़्यादा किसी से शेयर नहीं करनी है और हमेशा पॉजिटिव रहना है। कुछ लोग हैं जो मेडिटेशन बहुत कर रहे हैं, तो ईश्वर का उनके लिए बहुत पॉजिटिव मैसेज है कि आप सही राह पे हैं। बहुत सारे लोग हैं जो मेडिटेशन कर रहे हैं, बहुत कुछ कर रहे हैं, सिर्फ ईश्वर से मिलने के लिए, ईश्वर को जानने के लिए। तो डियर, ईश्वर का आपके लिए मैसेज है कि आप सही रास्ते पे हैं और आप उनके बहुत करीब हैं। पहले ईश्वर आपको जानते थे, अब आप ईश्वर को महसूस करते हैं। आपको महसूस होता है, आपको सपने बहुत आते हैं, एंजल्स नंबर आपको बहुत दिखते हैं। वो इसलिए दिखते हैं क्योंकि ईश्वर आपको दिखा रहे हैं कि ईश्वर आपके बहुत करीब है, ईश्वर हमेशा आपके पास रहते हैं। बहुत सारे लोगों को बटरफ्लाई बहुत दिख रही हैं, तितलियाँ दिख रही हैं और बहुत सारे लोगों को पक्षी भी, कोई भी कोई भी पक्षी दिख रहा है, बहुत दिख रहे हैं, थोड़े बहुत नहीं बहुत दिख रहे हैं। कहीं आप ऐसी जगह पे जाते हैं जहाँ पे पक्षी होना बहुत बड़ी बात है, फिर भी आपको वहाँ पक्षी दिख जाते हैं। और आपको एंजल्स नंबर बहुत दिखते हैं। आप कहीं भी जाते हैं तो आपको एंजल्स नंबर बहुत दिखते हैं। आप कोई सामान लेते हैं तो उसका एंजल नंबर ही होता है, उसका जो प्राइस होता है वो एंजल नंबर ही होता है। तो डियर आपको एंजल्स नंबर बहुत दिख रहे हैं, हर जगह दिख रहा है। तो डियर ये इसलिए आपको दिख रहे हैं क्योंकि ईश्वर आपके साथ है, हर कदम पे आपके पास है। और आप हमेशा ऐसे ही रहना, पॉजिटिव रहना, आप सही रास्ते पे हैं। आप कोई भी मेडिटेशन कर रहे हैं तो आप उसे करते रहिए, उसे छोड़िए नहीं। कोई कुछ भी बोले लेकिन आप हमेशा पॉजिटिव रहिए।
और आप सही रास्ते में, ईश्वर आपसे बहुत खुश हैं। कुछ लोग हैं जिनकी शादी नहीं हो रही है, तो उन्हें भी बहुत टेंशन हो रही है कि कब होगा, कब ऐसा होगा कि मेरी शादी होगी, जो भी फैमिली को टेंशन है या फिर मुझे टेंशन है वो सब ख़त्म होगी। तो डियर, ईश्वर का आपके लिए मैसेज है, इस साल आपकी शादी हो जाएगी और बहुत पॉजिटिव इंसान से होगी। कुछ लोगों के ट्विन होंगे और कुछ लोगों के सोलमेट होंगे। इनसे इस जन्म का रिश्ता नहीं है आपका, कई जन्मों का रिश्ता है। और जो अभी तक आपकी शादी नहीं हो रही थी वो इसलिए नहीं हो रही थी कि इनकी लाइफ का कुछ कर्मा था और आपकी लाइफ का भी कुछ कर्मा था जो आपको पूरा करना था, ताकि मैरिड के बाद आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम ना आए और आपके रिश्ते में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो डियर, इस वजह से इतनी लेट आपकी शादी हो रही है। आपको टेंशन नहीं लेनी है, आपको पॉजिटिव रहना है और आपकी शादी बहुत जल्द होगी और पॉजिटिव इंसान से होगी। कुछ लोग हैं जिनकी शादी फिक्स भी हो चुकी है और कुछ लोगों की तो इसी महीने में शादी होने भी वाली है और उन्हें टेंशन हो रही है कि बाद में ये सब कुछ ठीक रहेगा कि नहीं ठीक रहेगा, कौन कैसा होगा, कौन क्या बोलेगा और शादी में कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी। जैसे बहुत सारे लोगों की शादी में होता है ना कि बाद में प्रॉब्लम हो जाती है, कितना भी करो फिर भी कोई ना कोई कमी रह जाती है। तो डियर, बहुत टेंशन भी हो रही है आपको और सब कुछ आपको ऐसा लग रहा है कि मुझे ही देखना है क्या सही है क्या गलत है, हर एक चीज़ पे आपको ध्यान रखना है। तो आप बहुत टेंशन ले रहे हैं। तो ईश्वर का आपके लिए मैसेज है कि आप इतना टेंशन मत लीजिए, ईश्वर आपके साथ है, सारे काम आपके पॉजिटिव तरह से होंगे, आपकी लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपकी शादी में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ईश्वर आपके साथ है और आप ईश्वर पे भरोसा करेंगे तो सब कुछ ठीक होगा। ईश्वर आपके साथ है, सब कुछ ठीक होगा, लेकिन आप टेंशन ले रहे हैं ना, ये टेंशन मत लीजिए। आप टेंशन लेंगे तो भी पॉजिटिव होगा, नहीं लेंगे तो भी पॉजिटिव होगा। तो ईश्वर का आपके लिए मैसेज है कि आप टेंशन मत लीजिए, आप टेंशन मत लीजिए, सब कुछ ठीक होगा और सब कुछ पॉजिटिव होगा। कुछ लोग हैं जो अपने पर्सन से ही शादी करना चाहते हैं, तो डियर ये सपना आपका पूरा होने वाला है, लेकिन इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा और आपको इसी तरह से पॉजिटिव रहना है। आप बहुत पॉजिटिव रहते हैं, नेगेटिव नहीं होते हैं। लेकिन डियर पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव नहीं होना है और पक्षियों के लिए आपको दाना डालना है। आपकी जो विश है ये पूरी हो जाएगी, लेकिन आपको कुछ पॉजिटिव चीज़ें भी करनी है। जैसे रोड साइड डॉगी रहते हैं जिन्हें कोई भी भोजन देने वाला नहीं होता है, तो उन्हें आपको भोजन देना है। अगर आपका मन है तो आप भोजन भी दे सकते हैं, लेकिन अगर वहाँ पे पानी की कोई व्यवस्था नहीं है तो आप उन्हें पानी ज़रूर पिलाएं।
उससे क्या होगा कि उनके दिल से जो दुआएं निकलेंगी, जो ब्लेसिंग निकलेगी, वो आपके रिश्ते के लिए बहुत पॉजिटिव होंगी। उनकी ब्लेसिंग, उनकी दुआएं कभी खाली नहीं जाती हैं। तो डियर, आपको पक्षियों के लिए दाना डालना है, पानी रखना है और रोड साइड जो डॉगी होते हैं उन्हें आप कुछ भी खिला सकते हैं। कुछ भी ऐसा आप जितना नहीं कर सकते फिर भी आपको उससे ज़्यादा करना है, ऐसा नहीं है। जितना भी हो उतना आप करिए, आपके लिए बहुत अच्छा होगा। अगर आपकी लाइफ में कुछ भी नेगेटिव चल रहा है, कोई टेंशन है, फैमिली में कुछ ठीक नहीं है, आपकी लाइफ में कुछ ठीक नहीं है, तो इनकी दुआओं के लिए आप इनके लिए कुछ भी कर सकते हैं। डियर, जब आप इन्हें भोजन देंगे, जब आप इन्हें पानी देंगे, तो इनके दिल से दुआएं निकलती हैं, क्योंकि ये बोल नहीं सकते, लेकिन इनके दिल में बहुत खुशी महसूस होती है, ये बहुत खुश हो जाते हैं। तो डियर, इनकी जो दुआएं हैं वो आपकी ज़िंदगी में बहुत कुछ बदलाव करेंगी। तो ईश्वर का आपके लिए मैसेज है कि आप मेडिटेशन भी करिए और जानवरों के लिए भी कुछ करिए जो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। और आपको हमेशा पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव नहीं होना है। कुछ लोगों की फैमिली है जो कार्मिक है, उन्हें समझती नहीं है, उनकी फैमिली है जो उनके पर्सन से ही दूर कर रही है, तो आप बहुत टेंशन लेते हैं कि आपकी लाइफ में क्या होगा क्या नहीं होगा, आपको क्या करना होगा। तो डियर, इन सब चीज़ों की टेंशन लेना आप छोड़ दीजिए। इन सब चीज़ों की आप टेंशन लेना छोड़ दीजिए, सिर्फ आप पॉजिटिव रहिए और हमेशा सब कुछ पॉजिटिव नज़रिए से देखने की कोशिश करिए। आप ये सोचिए कि कोई कुछ बोल रहा है तो कुछ अच्छा सिखाने के लिए बोल रहा होगा। अगर ये ऐसा नहीं बोलेंगे तो हम अपनी ज़िंदगी में कुछ आगे नहीं करेंगे, कुछ पॉजिटिव चीज़ें नहीं करने के बारे में सोचेंगे। तो आपके लिए ईश्वर का मैसेज है, किसी की भी बातें आप पॉजिटिव तरह से लीजिए, क्यों ना वो नेगेटिव हो, लेकिन उनकी बातों के बारे में सोच करके ज़्यादा सैड एनर्जी में मत रहिए, हमेशा पॉजिटिव रहिए, नेगेटिव बिल्कुल मत होइए। आप अपना ध्यान रखिए और अपने अपनों का ध्यान रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल मत सोचिए। आप जो चाहते हैं आप उसे पॉजिटिव तरह से मैनिफेस्ट करिए, वो आपको ज़रूर मिलेगा। अगर डियर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपके प्यारे प्यारे कमेंट हमें बहुत मोटिवेट करते आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। अगर डियर आप इस चैनल पर नए हैं, आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। Jai shri Krishna.